हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं कुछ देर पहले ही ऑलमोस्ट एक डेढ़ घंटे, एक डेढ़ घंटे पहले कह सकते हैं कि एक वीडियो लेकर के आया था मैं, जिसमें बताया था कितनी अफवाहें फैलाई जा रही हैं और जिसको लेकर के रेलवे कितना अलर्ट हो गया है। लेकिन उसके बाद भी कमेंट बॉक्स में पता चल रहा है कि अफवाहों का दौर जारी है और अभी अफवाहें फैलाना बंद नहीं किए गए हैं, यानी कि ये लोग बंद नहीं किए जो लोग अफवाहें फैला रहे हैं। ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, इनकी सच्चाई आप लोग भी जानते हैं। ये लोग दूसरे के दलाल हैं। इस समय आपको मालूम है टेक्स्ट बुक के दलाल एक्टिव हो गए हैं, केवल टेक्स्ट बुक का प्रचार कर रहे हैं। मैं भी चाहता तो प्रचार कर सकता था, जो इकतीस जनवरी तक ऑफर आया हुआ है। ऑलमोस्ट रेलवे से रिलेटेड जितने चैनल हैं सभी उसी का प्रचार कर रहे हैं और उसी का प्रचार करने के चक्कर में सबको फेक न्यूज़ फैला रहे हैं, फेक डेट दे रहे हैं। कोई कह रहा फरवरी में एग्ज़ाम होगा, कोई कह रहा मार्च में एग्ज़ाम होगा, कोई कह रहा अप्रैल में एग्ज़ाम होगा। और मैं आपसे क्या कहता हूँ फ्रेंड्स, बिना ऑफिशियल नोटिस के किसी के बात पर विश्वास आप लोग मत किया करो, क्योंकि ये लोग पिछले डेढ़ दो साल से हर महीने ही एग्ज़ाम कराते आ रहे हैं, हर महीने किसी न किसी आरआरबी के चेयरमैन से मिलते आ रहे हैं, ठीक है। जबकि मैं आपको बता चुका हूँ कि रेलवे का कोई भी डिसीजन जो होता है वो आरआरबी के थ्रू नहीं होता है, डायरेक्टली मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के थ्रू होता है और आरआरसीबी के थ्रू होता है, यानी रेलवे रिक्रूटमेंट कंट्रोल बोर्ड के थ्रू होता है। लेकिन अब मैं भी इनसे ऊब चुका हूँ, ये लोग आपको परेशान कर डाले हैं और इन्हीं लोग की देन है कि आज चार कैंडिडेट्स जो है जेल में हैं। बस आप यही समझ लो। अब उनका एफआईआर तो मुझे नहीं लगता है कि वापस होगा, और अगर एफआईआर वापस नहीं होता है तो आप समझ सकते हो उनका कैरियर समझो हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। भले ही वो जमानत छूट जाते हैं फिर नहीं छूटते कभी, वो मतलब नहीं है, बट एफआईआर अगर वापस नहीं होता है तो उनका लाइफ कौन वापस करेगा। अगर आपको उनका बैकग्राउंड पता चलेगा तो आपके आंखों में आंसू आ जाएंगे। मुझे पता चला है उनमें से एक लड़का जो था सीजीएल मेंस देने वाला था, अट्ठाईस तारीख को था, उसका सीजीएल मेंस छूट गया जेल में जाने के वजह से। अब सीजीएल मेंस देने वाला लड़का आप समझ सकते हैं किस लेवल का होगा और उसके परिवार को उससे कितनी उम्मीदें होंगी, आप ये सोच नहीं सकते हैं, ठीक है। उसके भाई बाप मजदूर हैं, फिर भी उसे पढ़ा रहे थे। अब आप अंदाज़ा लगा लो कहाँ तक ये लोग किस लेवल तक गिर चुके हैं। जब ये लोग लगातार ट्विटर कैंपेन चला रहे थे तब भी मैं मना करता फ्रेंड्स आप लोग को कि आप लोग ट्विटर कैंपेन मत चलाओ, कहीं कुछ होगा तो कोई आपका साथ देने वाला नहीं है, जो आपको आज भड़का रहे हैं ये पीछे हट जाएंगे। और एग्जैक्टली बिल्कुल वैसा ही हुआ है, क्योंकि आप लोग को मालूम होगा बिहार में यानी कि पटना में टोटल दस लोगों पर एफआईआर हुआ था, जिसमें छः टीचर्स थे और चार स्टूडेंट थे। तो छः टीचर्स तो बिल्कुल सेफ़ हैं, बिल्कुल पब्लिक प्लेस पे घूम रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, कोई कुछ नहीं बोल रहा है, और चार स्टूडेंट तुरंत जेल चले गए। आखिर ऐसा भेदभाव क्यों हुआ? कानून तो सबके लिए एक है ना।
तो फ्रेंड्स मैं भेदभाव बताता हूँ क्यों हुआ। उनके पास पैसा है प्लस आप ही लोग का सपोर्ट है। आप लोग टीचर का तो सपोर्ट कर रहे हो, बट टीचर आप लोग का सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, जबकि वो भी जानते हैं कि वो भी आप लोग के ही भरोसे बैठे हुए हैं, आप लोग के ही भरोसे पैसा कमाते हैं। वो ये नहीं सोच रहे हैं जो चार गए हैं कैंडिडेट्स, अगर उनके सपोर्ट में बाकी कैंडिडेट्स आ गए तो हम कहाँ जाएंगे। आखिर उनका कोई बचाव क्यों नहीं कर रहा है, उनका एफ आई आर वापस क्यों नहीं करवाया जा रहा है, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है। और जो छः टीचर्स हैं उनके पीछे सारे कैंडिडेट्स पागल हुए जा रहे हैं। वो ये नहीं देख रहे कि हमारे साथ का कोई भाई बंधु है, पढ़ने वाला है, उसे जेल में डाल दिया गया है। आप ही लोग केवल टीचर्स के पीछे पड़े हुए हैं। और भैया टीचर्स का क्या होगा, उनके पास पैसा है, पावर, उनको कोई कुछ नहीं कर सकता है। उन लोगों का काम होता है दंगा भड़काना, अपने आप को फेमस करना। सब टीचर ऐसा नहीं करते, बहुत से टीचर बिहार में पढ़े हुए हैं बट वो ऐसा काम नहीं किए हैं। ठीक है, फिजिकल प्रोटेस्ट करना गलत नहीं है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, बट प्रोटेस्ट को प्रोटेस्ट के तरीके से किया जाता है। अब कहीं आगजनी हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है, उस चीज़ को भी अगर सपोर्ट किया जा रहा है तो आप समझ सकते हो सपोर्ट करने वाला टीचर है कि क्या है, आप अंदाज़ा लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स ये बहुत गलत हुआ है, ठीक है। आप लोग को भी सपोर्ट करना चाहिए उन चार बंदों का जो जेल गए हैं, ठीक है। जेल तो बहुत बड़ी बात हो गई स्टूडेंट कैरियर में, मैं बता नहीं सकता हूँ, इतना गंदी बात है ये, मतलब कि क्या बताऊँ। लेकिन कोई उनकी अब सुनने वाला नहीं, क्यों? क्योंकि वो गरीब हैं। और आप लोग भी किसके सपोर्ट में हैं? जो पैसे वाले हैं, जो पावरफुल हैं, जिनको पूरा देश जानता है, जिनको पूरा प्रदेश जानता है, उनके सपोर्ट में क्यों लो। लेकिन उन भाइयों के बारे में नहीं सोच रहे हो जो आप ही के लिए वहाँ ट्रैक पे उतरे हुए थे, ठीक है। अब इनमें से कुछ लोग सपोर्ट में होंगे, कुछ लोग नहीं होंगे सपोर्ट में, क्योंकि कुछ लोग चाहते हैं रिजल्ट रिवाइज ना हो। तो फ्रेंड्स अभी तक रेलवे कोई डिसीजन नहीं आया, मैं यूट्यूबर्स अफवाह फैला रहे हैं कि रिजल्ट रिवाइज होगा, कट ऑफ इतना हो जाएगा, उतना हो जाएगा, बट रेलवे ने अभी तक कोई भी ऑफिशियल डिसीजन नहीं दिया है कि हाँ हम रिजल्ट रिवाइज़ करेंगे या फिर <clears throat> हम कट ऑफ इतना देंगे, अभी कुछ भी क्लियर नहीं है। तो उसके बीच एक नया एक मतलब अफवाह शुरू हो गया है कि कुछ लोग कह रहे हैं ग्रुप डी एग्जाम 23 फरवरी से ही होगा और कुछ लोग कह रहे हैं ग्रुप डी एग्जाम 23 मार्च से होगा। अब भैया 23 मार्च का डेट कहाँ से, 23 फरवरी मान रहा हूँ पुराना डेट दिया गया था ऑफिशियल वो था, जिसके बारे में लगातार आपको बता रहा था उस डेट पर एग्जाम नहीं हो सकता है क्योंकि रेलवे फरवरी में एग्जाम कराने वाला नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए। रेलवे फरवरी में एग्जाम करने मूड में बिल्कुल नहीं था और यही कारण था रेलवे ने जानबूझ के दोनों भर्तियों को फंसाया। मैं डायरेक्टली बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे सही बात है फ्रेंड्स, ठीक है। पहले ntpc result को गलत गलत तरीके से पेश किया गया और फिर टीचर उसका फ़ायदा उठाए और फिर ग्रुप डी में क्या किया गया, फंसाने के लिए सी बी टी 2 अचानक इंट्रोड्यूस कर दिया गया। रेलवे भी जानता था यहाँ बवाल बढ़ेगा क्योंकि पहले ही लड़कों को भड़काया जा चुका था। आपको मालूम होगा शुरू से भड़काया जा रहा है। पहले ग्रुप डी एग्जाम डेट के नाम पर लगातार ट्विटर कैंपेन चला गया, पाँच छः महीना कहीं भी कोई रिजल्ट नहीं निकला। रिजल्ट के नाम पर कैंपेन चलाए गए, मैं तब भी रोक रहा था। अभी जब आंसर की आया था मैं तभी बोल दिया था फ्रेंड्स कि कुछ यूट्यूबर्स आपको इसके खिलाफ भी कैंपेन चलवाएंगे।
जबकि रेलवे का रिजल्ट पाँच छः महीने से पहले नहीं आता है और ये लोग उम्मीद दिलाएंगे आपको कि सितंबर में रिजल्ट आ जाएगा, अक्टूबर में ही रिजल्ट आ जाएगा, मतलब हर महीने आपको उम्मीद दिलाते रहेंगे, जैसे हर महीने group D exam date का उम्मीद दिलाते हैं। और बिल्कुल वही हुआ जो मैं आपसे उस टाइम बोल रहा था। आप लोग देखे ही होंगे, सितंबर महीने से कोई बोला सितंबर तक रिजल्ट आ जाएगा, कोई बोला था आठ अक्टूबर तक रिजल्ट आ जाएगा, कोई बोला था पंद्रह अक्टूबर तक रिजल्ट आ जाएगा, और मैं हमेशा यही कहा कि अभी कोई रिजल्ट नहीं आने वाला है। तो यही लोग भड़का के अब पीछे हट गए हैं, अब केवल कोर्स बेच रहे हैं, टेस्ट सीरीज बेच रहे हैं, ये बेच रहे हैं, वो बेच रहे हैं। लेकिन फंसा कौन इसमें? आप लोग फंसे। मैं शुरू से कह रहा था अगर आप अपने पढ़ाई पे फोकस करोगे तो आपको कोई भी इधर उधर गुमराह नहीं कर पाएगा, लेकिन यहाँ पर हुआ कि गुमराह किया जा रहा है। अब सी बी टी टू के बारे में भी कुछ लोग बोल रहे हैं कि मार्च लास्ट वीक में हो जाएगा, और इसके साथ बोल रहे हैं ग्रुप डी अप्रैल में हो जाएगा। भैया अब तुम अफवाह फैला के रिकॉर्ड तोड़ चुके हो, अब मैं नहीं छोड़ूंगा। रेलवे ऑलरेडी चार कैंडिडेट्स को सज़ा दे चुका है बिना उसकी गलती के। गलती तुम लोग किए, पहले उन्हें भड़काए कि रेलवे लेट कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। भाई जब रेलवे लेट किया तब तो तुम बोले दो हज़ार उन्नीस में लेट किया, बोले नहीं, दो हज़ार बीस में लेट किया तो बोले नहीं। अब जब कोविड की वजह से लेट हुआ था तो वहाँ तुम क्यों परेशान हो गए? अब जब रिजल्ट में नॉर्मली पाँच छः महीने लगते ही लगते हैं तो वहाँ तुम क्यों परेशान हो गए? वहाँ क्यों भड़काए? क्यों तुम्हारी बिक्री नहीं हो पा रही थी कोर्स की टेस्ट सीरीज की? आखिर क्यों परेशान हुए? तो फ्रेंड्स बहुत सारी अफवाहें फैलाई जा रही हैं, जबकि आप देखे होंगे लेटेस्ट नोटिस में ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है कि हाँ एग्ज़ाम इस डेट से या फिर इस डेट से। तो ये सब फेक है। नोटिस आने के बाद देखिए डाउट क्यों है? यहाँ पे क्वेश्चन में लगाया है ना, नोटिस आया था, आपने देखा उसमें कहीं भी डेट वगैरह मेंशन नहीं है। तो जान लो सच्चाई, मैं दिखाता हूँ फ्रेंड सच्चाई, आखिर ऐसी अफवाहें क्यों फैलाई जाती हैं और इसके पीछे सच्चाई क्या, आखिर कब तक एग्ज़ाम होगा। <coughs> तो ये देखो बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं, रेलवे में कौन सा एजेंसी एग्ज़ाम लेगा। भैया एजेंसी के बारे में भी एक बंदे ने बहुत अफवाह फैलाया, ऑलमोस्ट जून जुलाई से अफवाह फैला रहा है। उसके पास ईमेल रिप्लाई आ जाता है कभी कभी, कभी कभी आरटीआई रिप्लाई आ जाता है, जबकि मैं आपको बता चुका हूँ आरटीआई रिप्लाई कभी फ्यूचर के इन्फॉर्मेशन के लिए नहीं होता है। आरटीआई रिप्लाई हमेशा पास्ट की बातों को ही बताता है और पास्ट की वही बातें बताता है जो ऑलरेडी ऑफिशियली पब्लिक हो चुकी हों। ठीक है, कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन आरटीआई के द्वारा शेयर नहीं की जाती हैं, तो इसके नाम पर भी फेक आरटीआई रिप्लाई शेयर की गई। बोला गया एन एस सी I T exam कराएगा, ये करेगा, वो करेगा, और उसमें आप देखा कितना स्पेलिंग एरर था, कितना ग्रामेटिकल एरर था। मैंने हर जगह उनका पर्दाफाश कर दिया, लेकिन फिर भी वो लोग नहीं माने। इस टाइम तो शांत उस चीज़ को देखा गया क्या होता है नहीं मालूम। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग परेशान मत हो, एजेंसी अभी तक टी सी एस ही थी, लेकिन अगर आप लोग ऐसे फालतू दबाव बनाएं तो एन एस सी I T को जा सकता है, क्योंकि आपको मालूम है मैं शुरू से बोल रहा था अप्रैल से लेकर के अगले साल जून तक टी सी एस बिल्कुल खाली नहीं है। टी सी एस बस एक ही ऑप्शन बच सकता है कि पैरेलल में एग्ज़ाम करा ले अगर सेंटर उसके पास एक्स्ट्रा हो तो, अदरवाइज़ बहुत मुश्किल है। ठीक है, मैं कोई आपको डेट नहीं दूंगा, मैं आप एजेंसी पर भी कंफर्मेशन नहीं दूंगा, क्योंकि जो पुराना उनका बिडिंग हुआ था वो कैंसिल हो चुका है एग्ज़ाम डेट टलने की वजह से। पहले अभी तक टी सी एस था हंड्रेड परसेंट, उसमें कोई डाउट नहीं था, मैं आपको कई बार प्रूफ दे चुका था, बट अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है। बट फिर भी मुझे मैक्सिमम चांस है कि टी सी एस ही ये एग्ज़ाम कराएगा, क्योंकि एन एस सी I T के बस की बात नहीं इतना बड़ा एग्ज़ाम कराने का। आप समझ सकते हैं N S C I T एक ही बार आर पी एफ का एग्ज़ाम कराया था, वहाँ कितना प्रॉब्लम हुआ था, एक सौ बीस में एक सौ बीस कट ऑफ किया था। तब अंदाज़ा लगा सकते हैं रेलवे इतनी बड़ी गलती अब नहीं करेगा फिर से कि वो फिर से बदनाम हो। रेलवे ऑलरेडी कई बार बदनाम हो चुका है। ठीक, तो यहाँ पे ऐसा कुछ है, हाँ एग्ज़ाम कब है आप बताओ। तो भैया मैं ये चीज़ नहीं बता पाऊँगा क्योंकि अभी बहुत कुछ कन्फ्यूज़न है। <coughs> अभी सी बी टी टू हटेगा कि नहीं हटेगा अभी भी कुछ नहीं कंफर्म है। Sir expected N T P C B T two exam date नहीं बताऊंगा भैया, सही बात है, राइट, अच्छी बात है भाई आपके अकॉर्डिंग कब तक सी बी टी टू हो सकता है तो नहीं मालूम भैया। भाई ये <coughs> डोभाल टाक वाला बहुत ये बनाता ये ये <coughs> तो भैया डेट ये लोग दे रहे थे, हम उनका कुछ नहीं कर सकते, बस यही कर सकते हैं अगर कोई जेन्युइन प्रूफ होगा तो मैं खुद इन लोगों के खिलाफ एफ आई आर कर दूँगा। अब बहुत हुआ, अगर अपने मान से ये लोग डेट वायरल करेंगे तो मैं ज़रूर ऐसा करूँगा, ठीक है। और यार विनय भाई <laughs> तुम ग्रेट हो, मैं किसी भी यूट्यूबर पर विश्वास नहीं करता पर अब तुम पर पूर्ण विश्वास है, thanks a lot bro. किस पर एफ आई आर हुआ देखो इनको अभी तक मालूम किन पर एफ आई आर हुआ है, चार बच्चे जेल में फंसे, मुझे इन मालूम नहीं है। चलिए भाई आप मालूम कर लीजिए, चार बच्चे हैं। <coughs> सर सही बोल रहे हैं, बहुत बढ़िया सुपर, आपके बात हंड्रेड परसेंट सही है bro. N T P C B T two कब होगी अकॉर्डिंग टू योर ओपिनियन? ये बात आपने सही बोले कि आपको गलत न्यूज़ देने वालों पर एफ आई आर हम करेंगे और स्टूडेंट्स की फीलिंग को समझते हैं, थैंक्स ब्रो। तो हाँ भैया फीलिंग समझते हैं क्योंकि हम भी उसी लेवल से गुजरे जहाँ से आप गुजर रहे हैं, तो हम नहीं छोड़ने वाले किसी को। बहुत हो चुका है इन लोगों का नाटक, ठीक है। यहाँ पे थैंक यू सर, अब केवल आपके अकॉर्डिंग दिए गए न्यूज़ पर ही भरोसा करूँगा और अपने स्टडी करना है। एग्ज़ाम गुरु, ये तो भैया कैपिटल से इसकी बात ही मत करो, ये तो हमेशा फेक न्यूज़ फैलाते हैं, इसकी बात ही अलग है। <coughs> You are right bro. Sir mid April से एग्ज़ाम होगा एन टी पी सी के, तो भैया मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, एन टी पी सी महज पाँच दिन का एग्ज़ाम है, तो ये लोग इसको कहीं ना कहीं एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन जब तक ये लोग डिसीजन नहीं लेंगे कि ये रिजल्ट रिवाइज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं तब तक कुछ नहीं कह सकता, बिना इनके डिसीजन कुछ नहीं होगा। यानी जो भी आपको अपडेट मिलेगा आप चार पाँच मार्च के बाद ही मिल पाएगा, ठीक है, <coughs> उससे पहले कुछ नहीं मिलने वाला है। N T P C result level wise ही होगा या जोन वाइज और पंद्रह जैसा, प्लीज़ रिप्लाई। तो भैया अभी तक कुछ कन्फर्म नहीं, रिजल्ट रिवाइज होगा कि नहीं होगा, तो किस वाइज होगा तो मैं क्या बताऊँ। तो क्या टाइम पर ही एग्जाम होगा भैया, ये भी कंफर्म नहीं है। और टाइम पर होगा कैसे कंफर्म है? तो मान लीजिए पोस्टपोनमेंट नोटिस आ चुका है, दिखाते हैं नोटिस में आपको। सर बहुत सारे बोल रहे हैं तेईस मार्च से एग्जाम होगा ग्रुप डी, क्या ये सही है? भैया बिल्कुल गलत है, अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा है केवल एग्जाम पोस्टपोन हुआ है, अभी आप सजेशन वगैरह लिए जा रहे हैं, बाकी कुछ नहीं लिखा। पोस्टपोन नोटिस अलग आया था, लेकिन आपसे सजेशन वगैरह लिए जा रहे हैं कि आप अपने <coughs> सजेशन कंसर्न वगैरह सेंड कर दे रेलवे को। अभी कोई कंफर्मेशन नहीं एग्जाम कब से होगा कब से नहीं होगा, तो आप लोग ध्यान मत दें, ये सब बिल्कुल फेक न्यूज़ है, ठीक है। आप लोग इन सबसे दूर रहें और जो फेक न्यूज़ आते हैं आप हमारे ईमेल पे हमको सेंड कर सकते हैं, हम इनके खिलाफ एफ आई आर जरूर करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।